जय हिंद। इससे पहले के क्लास में हम आपको बताए थे कि टीके सिस्टम के बारे में समझा देंगे, जो हवा में यानी मिड एयर कोलिजन से बचाता है। टीका से एक रडार होता है। रडार एंटीना के थ्रू अपने अगल बगल के एरिया को स्कैन करके वो डिटेक्ट करता है कोई दूसरा जहाज़ तो नहीं है। और अगर है तो वो किस डायरेक्शन में जा रहा है, कितनी हाइट है और वो टकराएगा कि नहीं टकराएगा। इसी से ये बचाता है। अगर ये नहीं रहेगा तो हमेशा दुर्घटना होगी। उन्नीस सौ छियानवे में दिल्ली के पास चरखी दादरी में दो जहाज़ आपस में टकरा गए थे, जिसमें सभी लोगों की मृत्यु हो गई थी। तो ये TCAS का फुल फॉर्म क्या होता है? Traffic collision avoidance system TCAS. इसी को हम लोग ACAS भी कहते हैं। ये क्या होता है? Air borne collision avoidance system, ACAS या TCAS कहते हैं। ये क्या चीज़ होता है, कैसे काम करता है, समझिए। देखिए, जब दो जहाज़ आपस में एक पास से गुजरते हैं तो उनके बीच में कम से कम हज़ार फीट की दूरी होनी चाहिए, हज़ार फीट की दूरी होनी चाहिए। ऊपर नीचे में ये डिस्टेंस ऊपर नीचे में इतना के ऊपर से निकल जाएँगे तो कोई खतरा नहीं है। तो ये तो वर्टिकल हो गया। हॉरिजेंटल मतलब अगल बगल में निकलना है तो कितना सेपरेशन रखना है, तो अगर अगल बगल में निकलना है तो 14 किलोमीटर के रेडियस में कोई दूसरी जहाज़ नहीं आनी चाहिए। यानी 14 किलोमीटर के रेडियस से इसको बचा लीजिए और 14 किलोमीटर के रेडियस से इससे इसको बचा लीजिए, तो ये हॉरिजेंटल भी क्रॉस कर सकते हैं। TCAS इसी डिस्टेंस को मेंटेन रखने में हेल्प करता है। अगर ये रेडियस कम होगा तो वो वार्निंग देने लगेगा, अगर ये पास आने लगेंगे तो दोनों प्लेन को वार्निंग देने लगता है TCAS सिस्टम। अब ये कैसे काम करता है उसको एक एक करके समझते हैं। TCAS का एंटीना जो होता है वो ये एस बैंड वेव को छोड़ता है। TCAS antenna S band wave को छोड़ता है। इस पे लिखा होता है डू नॉट पेंट, पेंट नहीं कीजिएगा वरना वेव ही नहीं निकल पाएगा इसको। ये ऊपर नीचे भी स्कैन करता है, इसलिए फ्यूजलार्ज के ऊपर और नीचे दो एंटीना लगाया जाता है। फ्यूजलार्ज जहाज़ के मेन हिस्सा को फ्यूजलार्ज कहते हैं, जिसमें पायलट और पूरे पैसेंजर बैठे रहते हैं। वो पूरा का पूरा हिस्सा हो गया फ्यूजलार्ज हो गया, और ये विंग्स हो गया, पीछे स्टेबलाइजर हो जाते हैं। तो पूरे जहाज़ में यही सिस्टम होता है। तो दो ठो लगे होते हैं, एक फ्यूजलार्ज के ऊपर जो ऊपर के एरिया को स्कैन करता है, एक फ्यूजलार्ज के नीचे जो नीचे के टोटल एरिया को स्कैन करते रहता है। ये अपने अगल बगल यानी हॉरिजेंटली ये 40 नॉटिकल मील के एरिया को स्कैन कर लेता है कि इस एरिया में कोई दूसरी जहाज़ तो नहीं है, और ऊपर नीचे दस हजार फीट के एरिया को स्कैन कर लेता है कि इस एरिया में कोई जहाज़ तो नहीं है। अगर रहेगा तो दोनों जहाज़ एक दूसरे को इन्फॉर्म कर देंगे कि कौन कितने डिस्टेंस पे है, किस डायरेक्शन में जा रहा है, टकराने की तो संभावना नहीं है। अगर हवा में दो जहाज़ पास आने लगते हैं, लगभग 40 नॉटिकल मील के एरिया में आ जाते हैं, यानी TCAS के रेंज में आ जाते हैं, तो TCAS में लगा कंप्यूटर ये गणना करता है कि ये दोनों जहाज़ कहाँ जाकर टकराएँगे। जिस पॉइंट पर इनके टकराने की संभावना होती है उस उस पॉइंट को closest point of approach, closest point of approach यानी सीपीए कहा जाता है। तो क्लोजेस्ट पॉइंट ऑफ़ अप्रोच से दूर रहना चाहिए, वरना ये वो जगह होता है जहाँ दोनों की टकराने की संभावना होती है और कितने मिनट बाद टकरा जाएँगे, ये कैलकुलेशन TCAS का कंप्यूटर कर देता है और इसके बाद वो वार्निंग देने लगता है। अगर ये 40 नॉटिकल मील दूर है इंट्रूडर, दो जहाज़ आपस में एक दूसरे को इंट्रूडर कहते हैं, इसके लिए ये जहाज़ इंट्रूडर है और इस जहाज़ के लिए ये जहाज़ इंट्रूडर है, यानी आपस में टकरा सकते हैं। अगर डिस्टेंस ज़्यादा है कोई दिक्कत नहीं, अगर का, काफ़ी पास आ गया तो ट्रैफ़िक एडवाइजरी जारी की जाएगी, ओरल वार्निंग दिया जाएगा कि सावधान रहो दोनों पायलट। और अगर बहुत पास आ जाएगा तो रिवोल्यूशन एडवाइजरी जारी किया जाएगा, यानी एक को कहा जाएगा ऊपर जाओ, दूसरे को कहा जाएगा नीचे जाओ, यानी ट्रैफ़िक एडवाइजरी और रिवोल्यूशन एडवाइजरी ये दोनों कब होता है? अगर बहुत पास आ गया तो रिजोल्यूशन एडवाइजरी जारी की जाएगी, थोड़ा दूर है तो ट्रैफ़िक एडवाइजरी जारी की जाएगी। अब इसमें समझते हैं, देखिए ये ट्रायंगुलर शेप है, ये जहाज़ है जिसके अंदर ये TCAS सिस्टम लगा हुआ है और ये इसके लिए इंट्रूडर है। इंट्रूडर यहाँ डायमंड शेप में बना है, खोखला है, इसका मतलब ये 40 नॉटिकल मील से दूर है, यानी इससे डरने की कोई जरूरत नहीं है। खोखला डायमंड मतलब 40 नॉटिकल मील से दूर है। यहाँ प्लस साइन का मतलब होता है कि ये जहाज़ हाइट में भी ऊँचा पे है, दूरी भी है और हाइट भी ऊँचा है, इसलिए इससे घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन भाई उसको किधर जाना है इसको थोड़ी पता है, इसलिए उस पर ध्यान रखना भी जरूरी होता है यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर ये इंट्रूडर जो है, इसका तो जो डायमंड था वो पूरा भर गया, कलर्ड हो गया, कलर्ड हो गया, इसका मतलब ये पास आ चुका है और छह नॉटिकल मील के पास आ चुका है, यानी इस सचुरा कुछ ना कुछ तांडव करने वाला है, इससे बचने की जरूरत है। और माइनस दिखा रहा है, इसका मतलब पास है लेकिन नीचे है, पास में आ चुका है लेकिन हाइट नीचे है, तो कोई ससुरा कोई ठीक है उठा दिया तो टकरा जाएगा नहीं यहाँ पे, इसलिए इस पर थोड़ा ध्यान रखा जाता है क्योंकि ये काफी पास आ चुका है यहाँ पे, छह नॉटिकल मील। माइनस साइन ये दिखा रहा है कि वो हमसे नीचे है, हमसे नीचे है। अब अगला देखते हैं, ले ससुराई तो एम्बर कलर का हो गया, यानी ऑरेंज और येलो का मिक्स, तो एम्बर कलर का हो गया, इसका मतलब ये छह नॉटिकल मील से भी पास आ चुका है। अब इससे बहुत खतरा हो सकता है, ये छह नॉटिकल मील के पास आ चुका है और इतना पास आ गया है कि अगले 45 सेकंड में ये हमारे पास आ सकता है, 45 सेकंड में हमारे पास आ सकता है। अभी ये प्लस साइन दिखा रहा है, प्लस साइन का मतलब ये है कि ये जहाज जो इंट्रूडर है हमसे हाइट पर है और 45 सेकंड की दूरी पर है, छह नॉटिकल मील से कम दूरी है। प्लस साइन ये दिखा रहा है कि अभी ये हाइट पे है, लेकिन दिक्कत ये क्या है कि इसमें एक नीचे की ओर तीर बना है, यानी हाइट पर है लेकिन उस ससुरा नीचे की ओर आ रहा है, इसका मतलब कोलिजन की संभावना बढ़ गई और यह कोलिजन 45 सेकंड के अंदर हो सकता है। इस कंडीशन में यहाँ ट्रैफिक ट्रैफिक लिख के आता है जिसे टीए बोलते हैं, और ओरल वार्निंग दिया जाता है कि अब सावधान होइए, कोई ना कोई आपको एक्शन लेना होगा, वरना 45 सेकंड के अंदर कोलिजन हो जाएगा।
Traffic, traffic, traffic.
Traffic.
और अगर यही रेड रेड कलर में कन्वर्ट हो गया, रेड कलर मतलब अब एकदम खतरनाक कंडीशन हो गया है, वो छह नॉटिकल मील से भी एकदम पास आ चुका है और अगले 45 से, अगले 25 सेकंड में कोलिजन हो जाएगा। 25 सेकंड में कोलिजन हो जाएगा। अब एकदम रेडी रहिए, इस कंडीशन में TCAS सिस्टम रेजोल्यूशन एडवाइजरी जारी करेगा, यानी अब आपको वार्न नहीं करेगा, आपको एक्शन लेने के लिए कहेगा। किसी एक को कहेगा ऊपर जाओ और दूसरे को कहेगा नीचे जाओ, एक को ऊपर एक को नीचे जाने को कहेगा। TCAS सिस्टम अगर एक को कहता है कि तुम ऊपर जाओ तो ठीक इसी समय इसका TCAS सिस्टम इसको कहता है नीचे जाओ। इसमें पायलट को कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं रहती है, वरना अगर ऐसे रेडियो में बात करते भाई तू ऊपर जाओ तू नीचे जाओ, सोचा पच्चीस सेकंड टाइम है दूसरे लड़ा लेगा अपना यहाँ पे। इसलिए डायरेक्ट ये इसको अगर बता दिया कि ऊपर जाओ तो कंफर्म इसका अपोजिट इसको बताएगा नीचे जाओ। जिसको बोलता है ऊपर जाओ उसके ऊपर इस टाइप का शेप बनता है। ये जो नेविगेशन डिस्प्ले है यहाँ पे तो वार्निंग देगा, और ये प्राइमरी फ्लाइट डिस्प्ले पीएफडी इस पे जो बताता है इस शेप में बन जाएगा, यानी इसको क्लाइंब करना है, इसको क्लाइंब करना है।
Climb now, climb now, climb now, climb now.
और जिसको नीचे जाना है उसमें इस शेप की आकृति बनेगी, यानी इसे डिसेंट करना है, डिसेंट नीचे जाना है,
Descend. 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 Descend.
और ताकि दोनों के बीच में एक सेफ डिस्टेंस बना के सेपरेशन किया जा सके। जब ये एक सेफ डिस्टेंस बना के चले जाते हैं तो इसके पास से सारी वो डायमंड शेप हट जाते हैं, इसका पूरा नेविगेशन डिस्प्ले क्लियर हो जाता है। इसका मतलब इसके नेविगेशन डिस्प्ले में अब कोई दिक्कत नहीं है। इसको जितनी हाइट पे एयर ट्रैफिक कंट्रोलर ने बोला था और जिस रास्ते पे बोला था अब ये उस रास्ते पे जा सकता है, इसके पास कोई ट्रैफिक नहीं है। और एक ओरल वार्निंग आती है क्लियर कॉन्फ्लिक्ट, क्लियर कॉन्फ्लिक्ट करके।
Clear of conflict. Clear of conflict. Clear of conflict. Clear of conflict.
तो TCAS दो जहाजों को मिड एयर कोलिजन से बचाता है। बादलों के पीछे कभी-कभी पहाड़ छुपे होते हैं, तो बादल के अंदर पायलट घुस जाता है, उसको लगता है कि नहीं हम तो क्रॉस कर जाएँगे, लेकिन पहाड़ पे जाके क्रॉस कहाँ से करेगा, लड़ जाएगा। ऐसे पीआईए की जहाज, पाकिस्तानी इंटरनेशनल एयरलाइन की जहाज, जब काठमांडू एयरपोर्ट के पास स्टेप डिसेंड कर रही थी तो बादलों के बीच में पहाड़ था, उसी से वो टकरा गई थी। तो इस सिस्टम में भी काफी हेल्प करता है। यहाँ पर इससे निकलने वाला रडार जो होता है पता कर लेता है कि आगे अगर कोई ज्योग्राफिकल टेरेन, टेरेन का मतलब होता है कि कोई पहाड़ी वगैरह तो नहीं है, नेचुरल रुकावट को हम टेरेन कहते हैं। और अगर वो टेरेन रहता है, आगे कोई पहाड़ रहता है, तो वार्निंग जारी करने लगता है कि टेरेन टेरेन करके वार्निंग जारी करेगा और कहेगा पुल अप, उठाओ जहाज को।
Caution, terrain. Terrain, terrain. Pull up. Pull up. Pull up.
इस प्रकार ये किसी भी पहाड़ पर्वत से भी टकराने से रोक लेता है। जब TCAS सिस्टम नहीं था तो जहाजों में टकराने की संभावना बहुत थी, और ऐसा नहीं है कि पहले जहाज हवा में टकराए नहीं है, बहुत सारे जहाज टकराए, चाहे वो डीएचएल की जहाज हो या सेसना हो, पैसेंजर जहाज से टकरा गई, या भारत के दा-, चरखी दादरी यानी दिल्ली के पास जहाज टकरा गई। पहले क्या होता था कि पायलट के पास TCAS सिस्टम नहीं होता था, तो जो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर होता था एटीसी, इसके रडार में दिखता था कि दो जहाजें आपस में पास तो आ गई हैं क्या। तब ये एगो को कहता था, तुम ऊपर जाओ जी, तुम नीचे जाओ। अब इसी में देर हो जाता था, कौन ऊपर जाओ, कौन नीचे जाओ, इसी में टकरा जाते थे। तो TACAS सिस्टम का होना बहुत ज़रूरी है। उन्नीस सौ छियानवे में 12 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे में दिल्ली के पास चरखी दादरी में दो जहाज़ टकरा गए और ये टकराया था कजाक एयरलाइंस के पायलट के बेवकूफ़ी की वजह से। वहाँ घोंचू था ससुराऊ। देखिए क्या है, दिल्ली एयरपोर्ट से एक जहाज़ उड़ान भरती है सऊदी एयरलाइंस और ये उड़ान भरती है दिल्ली एयरपोर्ट से। और इसी समय दिल्ली एयरपोर्ट पर कजाकिस्तान से जहाज़ लैंड होने के लिए आ रहा होता है, उसका नंबर होता है कजाक एयरलाइन का 1907। तो ये दोनों आ रहे होते हैं। अब इसके लिए एयर ट्रैफ़िक कंट्रोलर जो था, एयर ट्रैफ़िक कंट्रोलर यहाँ बैठा होता है, ये सऊदी एयरलाइन से पूछा कि कितने, तुम चौदह हजार फीट पर बने रहना। तो सऊदी एयरलाइन को कहा कि चौदह हजार फीट पर बने रहना, तुम्हारे ऊपर से कजाक एयरलाइन जाएगी। तो इसको कह दिया चौदह हजार पर बनने के लिए, और इसको ये भी बोल दिया कि तुम्हारे ऊपर से कजाक एयरलाइन अभी गुजरेगी। और इससे पूछा, ये air traffic controller Kazakh airline से पूछा कि तुम कितने हाइट पर हो? तो ये बैला कह रहा है कि हम सोलह हजार फीट पर हैं। तो ये कहा ठीक है, तुम डिसेंड करके पंद्रह हजार फीट पर आ जाओ और तुम्हारे नीचे से निकलेगी सऊदी एयरलाइन। तो कह रहा है ठीक है, हम पंद्रह हजार फीट पर आ जाते हैं और एक दूसरे को क्रॉस कर जाएँगे। यहाँ हो गया भयंकर गलती, ये बैला सोलह हजार फीट पे था ही नहीं, ये बैला था पंद्रह हजार फीट पर पहले से। और इसको जब एटीसी ने कहा कि ठीक है तुम सोलह हजार पे हो तो एक काम करो पंद्रह हजार पे चलाओ, तो ये बैला एक हजार फीट घटा दिया। तो ससुरा सोलह पे था नहीं, इसको लग रहा था कि सोलह हजार पे, इसका अंग्रेजी कमजोर था, ट्रांसलेट कर रहा था, डिक्शनरी लेके बैठा था, वही में बतिया रहा था धीरे धीरे करके। तो इस ससुरा पंद्रह हजार था, घटा के कर दिया चौदह हजार फीट। और जैसे चौदह हजार फीट किया, सऊदी एयरलाइन पहले से उड़ रही थी चौदह हजार फीट पे, दोनों में भीषण टक्कर हो गया, कोई नहीं बचा, मिड एयर कोलिजन हुआ था। पूरी चरखी दादरी दिल्ली के पास ही जगह है दादरी, वहाँ लाश गिर रहे थे सब, किसी के घर पे, मकान पे, किसी का कटा हुआ हाथ, जला हुआ शरीर, इतना बेवकूफी घोंचू पायलट के चक्कर में था। ससुरा पंद्रह हजार पे करा सोलह हजार पे। तो ऐसी गलती ना हो, अगर TACAS सिस्टम रहता तो इसे रोक लेता। एक और गलती हुई थी यहाँ दिल्ली एयरपोर्ट पर। उस समय दिल्ली एयरपोर्ट पर प्राइमरी रडार हुआ करते थे। प्राइमरी रडार इस शेप में होता है और ये केवल जहाज के पोजीशन को बता देता है यहाँ जहाज है, ये नहीं बता पाता है कि जहाज कितनी हाइट पर है। अगर ये बता देता कि जहाज कितने हाइट पर है तो एयर ट्रैफिक कंट्रोलर को कजाक एयरलाइन से पूछना ही नहीं पड़ता, खुद ही देख सकता था कितने हाइट पर है। लेकिन प्राइमरी रडार केवल जहाज का लोकेशन बता पाता है, ये नहीं बता पाता है कि कितनी हाइट पर है। सेकेंडरी रडार लगाया गया, सेकेंडरी सर्वेलांस रडार, ये ये भी बता देता है कि जहाज कहाँ है, साथ में ये भी बता देता है कि जहाज की ऊंचाई कितनी है।
अगर उस समय दिल्ली एयरपोर्ट पर सेकेंडरी रडार रहता तो एटीसी खुद देख लेता कि सऊदी एयरलाइन चौदह हज़ार पे है और कजाक एयरलाइन पंद्रह हज़ार पे है। वो पूछ कर बकलोलवा पायलट के भरोसे नहीं बैठता और वो आराम से सेपरेशन करके निकाल सकता था। एक और वहाँ गलती हुई थी कि TACAS सिस्टम नहीं था। TACAS सिस्टम जो रहता तो दोनों पायलट को ऑटोमेटिक बता देता कि भाई तुम ऊपर जाओ, तुम नीचे जाओ। वहाँ एडवाइजरी जारी कर देता क्योंकि TACAS जो होता है ना, लास्ट लाइन ऑफ़ डिफेंस होता है, ये बहुत ज़रूरी चीज़ होता है। दोनों को एक साथ मैसेज भेजता है, एक को कहेगा ऊपर तो दूसरे को कहेगा नीचे। अगर इसको कह दिया ऊपर तो इसको कह देगा नीचे। और एक और उस समय था, दिल्ली एयरपोर्ट पे आने और जाने का दोनों रास्ता सेम था। अभी क्या कर दिया अलग अलग कर दिया। उड़ने का रास्ता अलग है, उतरने का रास्ता अलग है। पहले एक ही रास्ते होते थे, अभी अलग अलग किया गया। तो अभी के समय में एविएशन काफ़ी सेफ़ हो चुका है, टेक्नोलॉजी आ चुकी है, लेकिन पहले इतना सेफ़ नहीं था। किसी भी जहाज़ के एक्सीडेंट के बाद इस पे करोड़ों रुपए खर्च के इसका केस स्टडी किया जाता है कि आखिर इसमें ऐसी घटना क्यों हुई थी, और ये काफ़ी ज़रूरी है ताकि उसी से मिलता जुलता दोबारा घटना ना हो सके और इस परिवहन को सुरक्षित बनाया जा सके। I hope आप इसे समझ गए होंगे। बाकी ऑनलाइन क्लासेज आपके चल रहे हैं, बीपीएससी का क्लास, यूपीएससी वाला क्लास, फाउंडेशन और बिहार दरोगा बहुत जल्दी आने वाला है। मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।